Hello students, welcome to the Abhimanyu IAS. So Target IAS 2021 में आप सभी का स्वागत है स्टूडेंट्स। जैसा कि हम लोग ये Target IAS 2021 में Current affairs को कवर अप कर रहे हैं स्टूडेंट्स, और वो Current affairs रहेंगे आपके March 2020 से अप्रैल 2021 के Current affairs, यानी कि more than, more than one years के Current affairs को हम लोग ये सेशंस के अंदर बहुत ही एक्सप्लेन्ड मैनर से कवर अप कर रहे हैं। क्लियर है? और याद रखिएगा स्टूडेंट्स, ये उन लोगों के लिए बता रहा हूं जो मेरा सेशन पहली बार देख रहे हैं कि ये session prelims plus mains perspective से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, क्योंकि हम लोग ये सेशंस के अंदर prelims plus mains point of view से जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उसको प्रॉपरली कवर अप कर रहे हैं in the detailed manner. Clear है? और याद रखिएगा ये हर एक सेशन की PDF डिस्क्रिप्शन सेक्शन में एक लिंक प्रोवाइड है, आप वहां पर जाकर PDF को डाउनलोड कर पाएंगे। क्लियर है? और अगर बात की जाए Current affairs की, तो अभी तक का हमने March, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर और अक्टूबर को कवर अप कर लिया है। क्लियर है? और हम लोग नवंबर 2020 के Current affairs को कवर अप कर रहे हैं। स्टूडेंट्स याद रखें, आज हमारा फोर्थ लेक्चर रहेगा नवंबर के 2020 Current affairs के बेसिस पे, यानी कि the 44th lecture is also based on November 2020 current affairs. Clear है? तो सेशन शुरू करने से पहले अगर मैं अपने बारे में इंट्रोडक्शन दूं तो <clears throat> students, myself Kanam Agarwal, I am the current affair mentor in the Abhimanyu IAS. Clear है? तो शुरू करें हम लोग अपना आज का सेशन। तो लीजिए स्टूडेंट्स, हमारा आज का सेशन शुरू करते हैं और आज की सबसे पहली न्यूज रहेगी आपकी विलो वॉबलर। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा फॉर द जीएस पेपर 3 के लिए। अब देखते हैं क्या चीज है, सुनिए ध्यान से, ये क्या चीज है। यहाँ पे बोला कि willow warbler has been sighted for the first time in India. Bharat में पहली बार ये स्पीशी देखिए जो आपके सामने एक स्पैरो है, ठीक है ना, कहां पे? एट विल्यायनी पंचकरी पैडी फील्ड केरला। सबसे पहला ही पॉइंट आज का, सबसे पहली न्यूज का इंपॉर्टेंट रहेगा प्रिलिमिनरी पॉइंट ऑफ व्यू से। और याद रखेगा इसी तरीके के क्वेश्चंस यूपीएससी पूछता है कि क्लियर है ना। याद रखें, हमें ये भी नोट डाउन करके रखना है कि कहाँ पे सबसे पहले दिखा है इंडिया में, that is the paddy field in the Kerala, और वो रहेगा आपका विलयानी पुचाकरी पैडी फील्ड। क्लियर है?
चलें आगे, यहाँ पे क्या लिखा गया आगे कि these paddy fields are a birding hotspot on the outskirts of the Thiruvananthapuram, यानी कि तिरुवनंतपुरम के आउटस्कर्ट्स पे ये फील्ड अवेलेबल है, लोकेटेड रहती है और काफ़ी ज़्यादा हॉटस्पॉट एरिया है, डिफरेंट डिफरेंट स्पीशीज की यहाँ पे बर्ड्स आपको देखने को मिलेंगी। क्लियर है? और इसीलिए तो क्या बोला गया, and are known to harbor more than the 213 species of the birds that include both resident and the migratory one, यानी कि 213 स्पीशीज, 213 तरह की प्रजातियां हमें इसी तिरुवनंतपुरम के आउटस्कर्ट्स पे देखने को मिल जाएंगी। और एक तो रेजिडेंशियल्स रहती हैं और एक माइग्रेटरी, माइग्रेटरी मतलब जो दूसरे कंट्री से माइग्रेट करके आती हैं, जो सीजनली आती है हमारे पास। क्लियर है? और अगर हम लोग बात करें विलो वॉबलर्स की, तो इसका साइंटिफिक नेम क्या है स्टूडेंट्स, ये चीज़ again prelims point of view से इंपॉर्टेंट रहेगा। <clears throat> और इसका साइंटिफिक नेम क्या है, that is the Phylloscopus trochilus. Clear है? ये चीज आप लोग ध्यान में रखिएगा। और हैबिटेट कहते they breeds throughout northern and the temperate Europe and the Pacific, sorry and the, uh, Palearctic. Clear है ना? Not Pacific, it's a Palearctic. Clear? Again important. आगे देखा गया कि जो पैलेरिटिक इको जोन है is one the earth's eight economic ecozones and cover Asia north of Himalayas with the part of the Western Asia and the most of the Asia and the Africa north of Sahara. यानी कि जो हमने यहाँ पे एक जोन की बात की है, पैलारिटिक जोन की बात की है, और वो पैलारिटिक जोन का जो एरिया रहेगा वो कौन-कौन सा एरिया कवर कर रहा है, तो ये चीज़ again prelims point of view से इंपॉर्टेंट है। मैं यहाँ पे आपके लिए हाईलाइटर यूज कर देता हूँ। तो क्या लिखा गया कि ये जोन है जो इको जोन है वो कितना एरिया कवर कर रहा है, वो है आपका एशिया का नॉर्थ ऑफ हिमालयास और कुछ हिस्सा वेस्टर्न एशिया का और most of the East Asia and उसके बाद अफ्रीका का नॉर्थ जहां पे सहारास प्रेजेंट रहते हैं आपके, तो यहीं पे आपको ये स्पीशी प्रेजेंट है और यहाँ पे मैक्सिमम आपको देखने को मिलेगी। क्लियर है? चलें आगे। नेक्स्ट क्या आया, माइग्रेशन के लिए लिखा कि they migrate to the sub Saharan African during the early winters, यानी कि सब सहारन से ये माइग्रेट करके आते हैं अर्ली विंटर्स में। और ये पर्टिकुलर स्पीशी के स्टूडेंट्स फीचर्स क्या हैं, देखिए ध्यान से। लिखा कि it is one of the longest migrating small bird, again important है।
कि सबसे लंबा माइग्रेटरी बर्ड है, one of the longest migrating small bird, small birds में से सबसे लॉन्गेस्ट माइग्रेटिंग बर्ड है ये। क्लियर है? और क्या लिखा, the bird weight around 10 grams, ये 10 ग्राम का रहता है and its long wing features help it fly longer distance, यानी कि जो इसके लॉन्ग विंग्स है ना, ये इसका फीचर है कि जो इसके लंबे पंख रहेंगे वो इसी की हेल्प करते हैं ज़्यादा डिस्टेंस तक दूरी, आप ऐसा बोल सकते हो कि लंबे डिस्टेंस तक उड़ान भरने के लिए। क्लियर है? आगे क्या लिखा कि जो वॉबलर्स हैं are generally difficult to identify, ये यानी कि जो ये काफ़ी ज़्यादा मुश्किलात होती है इसको आइडेंटिफाई करना, owing to the small size and change in the plumage twice a year. Clear है? एक तो बहुत ज़्यादा छोटा साइज होने के कारण भी। क्लियर है? आगे बढ़ा जाए तो क्या लिखा, लिखते हैं कि they are also the most difficult groups of the birds to identify in the field for their striking resemblance to each other, यानी कि ये काफ़ी ज़्यादा most difficult groups of the birds में से एक आता है, क्योंकि इसकी जो आइडेंटिफिकेशन है ना वो बहुत ज़्यादा कठिन भरी रहती है, क्योंकि इसका साइज बहुत छोटा रहता है। क्लियर है? अगर बात की जाए इसके थ्रेट्स के ऊपर तो स्टूडेंट्स थोड़ा सा फिर से फोकस कीजिएगा। क्या लिखा कि ये जो स्पीशी है कि the species is affected by the drought conditions, एक तो सूखापन से ये बहुत ज़्यादा वल्नरेबल की तरफ जा रही है, ठीक है, in its wintering quarters, okay, and habitat alterations due to the human population expansions, correct है। Then after IUCN red list के अंदर इसको क्या लिख दिया गया, लीस्ट कंसर्न, करेक्ट है, <clears throat> कोई डाउट तो नहीं है। स्टूडेंट्स मैं एक अनाउंसमेंट करना चाहूँगा उन नए लर्नर्स के लिए जो पहली बार मेरा सेशन देख रहे हैं। अगर किसी को भी कोई डाउट रहता है न्यू Current affairs के रिगार्डिंग में तो प्लीज़ आप लोग कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताइएगा, <clears throat> क्योंकि मैं डेली बेसिस पे आपके कमेंट सेक्शंस को फॉलो कर रहा हूं और कोई भी अगर डाउट रहता है तो नेक्स्ट सेशन में मैं वो डाउट्स को हेल्प करने की पूरी कोशिश करूंगा। क्लियर है? बढ़े आगे। तो हमारी आज की सेकेंड न्यूज़ रहेगी आर्टिकल 32 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, और ये इंपॉर्टेंट रहेगा my dear students for the GS paper 2 के लिए। क्लियर है? चलें देखिए ध्यान से <clears throat> क्या लिखा कि the Chief Justice of India during a hearing of the plea said that court is trying to discourage the petitions filed under the Article 32. क्या लिखा गया और क्या बोला गया कि सॉरी जो भारत के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं, हियरिंग सुनते हुए क्या बोला गया कि court is trying to discourage petitions filed under the article 32। Clear है? अब सीजेआई का व्यू क्या है इस केस को लेकर, इस आर्टिकल 32 को लेकर लिखा गया कि CJI noted that there is a spate of the article 32 petitions and reiterated that high courts can also uphold the fundamental right, और वो कौन सा रहेगा? वो रहेगा अंडर द आर्टिकल 226। क्लियर है? ये बोला गया है चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के द्वारा, द सीनियर मोस्ट जज ऑफ द इंडिया जिसको आप लोग बोलते हो। अब आर्टिकल 32 में क्या है, देखिए ध्यान से। लिखा कि आर्टिकल 32 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन यानी कि राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज, क्या लिखा कि it is a fundamental right, ये एक मौलिक अधिकार है कि which states that individual have the right to approach the Supreme Court seeking enforcement of other fundamental rights recognized by the Constitution। बहुत इंपॉर्टेंट रहेगी ये चीज। यहाँ पे ना इस चीज को बढ़ावा दिया गया कि अगर फंडामेंटल राइट, आपका मौलिक अधिकार, भारत के कोई भी राज्य के अंदर एक पर्टिकुलर इंडिविजुअल का एक अधिकार है कि वो सुप्रीम कोर्ट की तरफ अप्रोच करे, कब? जब उसका कोई भी फंडामेंटल राइट को एनफोर्स किया जा रहा है recognised by the constitution of India. ये अधिकार हमें कब कहां से मिला? Article 32 of the Indian constitution. Clear? चलें आगे। <clears throat> अब देखिए क्या लिखा कि the Supreme Court has the power to issue directions. अब सुप्रीम कोर्ट के पास ऐसे पावर्स रहते हैं कि वो कुछ ऐसे निर्देश जारी कर दे, यानी कि इशू द डायरेक्शंस और ऑर्डर और द रिट्स, या फिर वो डायरेक्शंस इशू कर सकते हैं, ऑर्डर पास कर सकते हैं, रिट को पास कर सकते हैं। ये चीज बोली गई है कि सुप्रीम कोर्ट के पास पावर्स हैं, जी बिल्कुल है, for the enforcement of any fundamental rights, correct. Even क्या लिखा, the writs issued may be, अब इसी के अंडर आर्टिकल 32 के अंडर जो रिट अगर इशू की जाती है, it may be habeas corpus, mandamus, prohibitions और क्या certiorari and the quo warranto. Clear है ना, कोई डाउट तो नहीं है, ये इंपॉर्टेंट रहेगा। Then after the right to move the Supreme Court, अगर कोई भी व्यक्ति सुप्रीम कोर्ट की तरफ मूव करता है, shall not be subjected, sorry, shall not be suspended except as otherwise provided by the constitution. Correct है?
Thus, the Constitution provides that, अब भारत का संविधान क्या प्रोवाइड करता है, that the President can suspend the right to move any court for the enforcement of the fundamental right during a national emergency. यानी कि कॉन्स्टिट्यूशन प्रोवाइड करता है कि president can suspend the rights, president चाहे तो आपका अधिकार जो मौलिक अधिकार था उसको सस्पेंड कर सकता है। To move any court for the enforcement of the fundamental right, कब? जब नेशनल इमरजेंसी डिक्लेयर की गई हो in the India under the article 359 of the Indian Constitution Act. Clear है? तो ये चीज ना अगेन इंपॉर्टेंट यहाँ पे शो कर रही है। क्लियर? कोई डाउट तो नहीं है स्टूडेंट्स यहाँ पे किसी को भी? चलें आगे, शैल वी मूव फर्दर? अब देखिए ध्यान से क्या लिखा गया कि since the rights guaranteed by the article 32, जो हमारे मौलिक अधिकार हैं उसको गारंटेड किया गया बाय द आर्टिकल 32, यानी कि the right to move the Supreme Court where a fundamental rights is infringed. Clear है? Is in itself a fundamental right, यानी कि अगर आपका मौलिक अधिकार को वायलेट किया जा रहा है तो आप लोग सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं। ये मौलिक अधिकार ही है कि right to move the Supreme Court is also considered as a fundamental right. Correct है स्टूडेंट्स? यहाँ पे ये चीज इंपॉर्टेंट बोली गई है। और the availability of the alternate remedy is no bar to relief under the article 32, prelim point of view से बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा आपका। करेक्ट है? आगे बढ़े, क्या लिखा कि हाउएवर, हालांकि the Supreme Court has ruled, अब सुप्रीम कोर्ट की क्या रूलिंग आई है कि where relief through the High Court is available under the article 226, the aggrieved party shall first move the High Court, यानी कि however the Supreme Court ने रूलिंग किया है कि High Court is also available under the article 226, ठीक है, the aggrieved party shall first move the court, वो पहले हाई कोर्ट की तरफ भी जा सकते हैं। क्लियर? जैसा कि in the Chandra Kumar case 1997 में क्या हुआ, the Supreme Court ruled that, अब सुप्रीम कोर्ट की रूलिंग आई थी चंद्रा कुमार केस 1997 में, that writ jurisdictions of both the high courts and the Supreme Court constitute a part of the basic structure of the Constitution. यानी कि जो हाई कोर्ट्स और सुप्रीम कोर्ट्स हैं दोनों को के पास ही कॉन्स्टिट्यूशन के बेसिक स्ट्रक्चर्स हैं। क्लियर है? कोई डाउट तो नहीं है? सुप्रीम कोर्ट के पास under the article 32 and the high courts के पास अंडर द आर्टिकल 226। करेक्ट?
आगे देखिए क्या लिखा कि even as the Supreme Court underline the powers of high court, हालांकि जो सुप्रीम कोर्ट ने अंडरलाइन किया कि हाई कोर्ट्स के ये ये पावर है, ये ये निर्देश दे सकते हैं, it has in the past transferred cases to itself from the high courts, correct. Then after कहते हैं most recently the Supreme Court transferred the case involving land use for the national capitals, यानी कि Central Vista project, to itself from the Delhi High Court. Incidentally क्या लिखा गया, the petitioner had not sought such a transfer. ये बोला गया किसके लिए, सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट के लिए, ठीक है। Then when such transfers are made, अगर इस तरीके की ट्रांसफर्स हमें देखने को मिलेंगी या हो जाएंगी, the petitioner lose a stage of appeal that would otherwise have been available had the high courts heard and decide the case. Again mains perspective से ये चीज इंपॉर्टेंट रहती है। क्लियर है स्टूडेंट्स यहां तक? याद रखेगा, अगर कोई भी डाउट रहता है current affairs को लेकर तो आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। प्लस ये जो आप लोग आज सेशन देख रहे हैं उसकी PDF आपको डिस्क्रिप्शन सेक्शन में दिए गए लिंक से आप लोग वहां पे डाउनलोड कर पाएंगे। क्लियर है स्टूडेंट्स यहाँ तक? कोई डाउट तो नहीं है? <clears throat> आगे बढ़ सकते हैं। <clears throat> अब नेक्स्ट देखिए आर्टिकल 226 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन क्या बोलता है, ध्यान से देखिएगा। क्या लिखा कि जो आपका आर्टिकल है 226 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन वो एम्पावर करता है कि एक हाई कोर्ट इशू कर सकता है रिट्स को, even include habeas corpus, mandamus, certiorari, prohibitions and the quo warrantos को हाई कोर्ट भी इशू कर सकता है under the article 226 of the Indian constitution. Correct है? किसके लिए? For the enforcement of the fundamental rights of the citizen and for any other purpose. Again important है। क्लियर है स्टूडेंट्स यहां तक? आगे बढ़ते हैं। क्या लिखा, the phrase for any other purpose. अब इस तरीके का अगर फ्रेज आता है किसी भी पर्पस के लिए, refers to the enforcement of an ordinary legal right, ये एक लीगली अधिकार है। और क्या लिखा गया कि दिस इंप्लाइज, अब ये क्या इंप्लाई करता है, that the writ jurisdictions of high court is wider than that of the Supreme Court. बहुत इंपॉर्टेंट है, इसीलिए तो एक इंप्लाई किया गया कि जो रिट जुरिडिक्शन है, एक मिनट, <clears throat> देखिए कि the writ jurisdiction of high court is wider than that of the Supreme Court. Important रहेगा, हालांकि बेसिक्स हैं बट फिर भी नोट डाउन करके रखें स्टूडेंट्स। आगे बढ़ते हैं। <clears throat> क्या लिखा कि this is because Supreme Court can issue writs only for the enforcement of fundamental rights and not for any other purpose. यानी कि सुप्रीम कोर्ट तो सिर्फ और सिर्फ रिट्स को जारी कर सकता है in the enforcement of the fundamental rights purposes, that is, it does not extend to a case where the breach of an ordinary legal right is alleged. Clear? हालांकि हाई कोर्ट्स कर सकते हैं। देन आगे पढ़िए क्या लिखा कि अब high court can issue writs to any person. High court किसी भी पर्सन के के लिए इश्यूज कर सकता है रिट्स को, अथॉरिटी के लिए कर सकता है, गवर्नमेंट के लिए कर सकता है, not only within its territorial jurisdiction, यानी कि वो सिर्फ अपने टेरिटोरियल जुरिडिक्शंस के अंदर रिट्स को इशू नहीं करेगा, but also outside its territorial jurisdiction, यानी कि उसके जुरिडिक्शंस के बाहर भी वो रिट्स को इशू कर सकता है। If the cause of action arises within its territorial jurisdiction, यानी कि अगर वो action that particular high court के जुरिडिक्शंस के अंदर, टेरिटरी के अंदर किया गया हो। क्लियर है? ये बोला गया है हमारे भारत के संविधान के अंदर under the article 226 of the constitution of India. Clear, correct है? <clears throat> आगे बढ़े, अब देखिएगा आज की हमारी नेक्स्ट न्यूज रहती है सेक्स रेशो एंड इंडिया, <clears throat> और ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है जीएस पेपर 2 के लिए। शुरू करें, देखिए ध्यान से क्या चीज है। लिखा गया कि अकॉर्डिंग टू द 218 रिपोर्ट, 2018 की रिपोर्ट के आधार पे on vital statistics of India based on the civil registration system की अरुणाचल प्रदेश, यानी कि north east states of India का एक Arunachal Pradesh recorded that best sex ratio at birth, सबसे अच्छा sex ratio at the birth के टाइम पे नोट किया गया in the Arunachal Pradesh in the country. Clear है? While Manipur recorded the worst sex ratio at the birth, यानी कि नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में ही एक अरुणाचल प्रदेश टॉप पे चला गया, मणिपुर बॉटम पे आ गया। क्लियर है? और ये रिपोर्ट्स को जारी किया गया, पब्लिश किया गया, स्टूडेंट्स इंपॉर्टेंट रहेगा, by the registrar general of India. यहां पे मैं आप लोगों के लिए हाईलाइट कर देता हूं, प्रीलिम पर्सपेक्टिव से ये चीज इंपॉर्टेंट रहेगी। क्लियर है? और उसी तरफ मणिपुर ने वर्स्ट सेक्स रेशियो का किया। क्लियर है? अब देखिए <clears throat> क्या लिखा कि sex ratio at the birth क्या है, number of females born पर थाउजेंड मेल्स। क्लियर है? यानी कि it is important indicator to map the gender gap of the population. ये एक सेक्स रेशियो बर्थ के टाइम पे दिखा रहा है कि gender gap of the population को। क्लियर है? और क्या बोला गया कि अरुणाचल प्रदेश के अंदर देखिए ध्यान से 1084 फीमेल्स ने जन्म लिया पर थाउजेंड मेल्स, यानी कि आप ऐसा बोल सकते हो कि गर्ल चाइल्ड कितने बॉर्न हुए हैं अरुणाचल प्रदेश के अंदर 1084, अगर कंपैरिजन किया जाए with comparison of 1000 baby boys. Clear है? Followed by the Nagaland, Mizoram and the Kerala. Clear है? अब क्या लिखा कि the worst sex ratio was reported in the Manipur, कितना 757, लक्षद्वीप में 839, दमन एंड दीव में 877 और पंजाब में कितना आया 896, गुजरात के अंदर 896, यानी कि पंजाब और गुजरात का सेम है जी बिल्कुल। Then after Delhi recorded a sex ratio of 929 और हरियाणा का कितना आया 914 में, कितना 914, कोई डाउट तो नहीं है। <clears throat> आगे क्या लिखा गया कि ये जो रेशो है कि ratio was determined on the basis of data. अब ये जो रेशो निकला एक डाटा के आधार पर निकलता है by the 30 states and the union territories as the requisite information from the six states, namely Bihar, Jharkhand, Maharashtra, Sikkim, Uttar Pradesh and West Bengal is not available. यानी कि बिहार का, झारखंड का, Maharashtra, Sikkim, Uttar Pradesh and the West Bengal का डाटा हमारे पास अवेलेबल नहीं है। क्लियर है स्टूडेंट्स यहाँ तक? आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे देखिएगा क्या लिखा कि द सैंपल रजिस्ट्रेशन सिस्टम। अब what do you mean by sample registration system, इसके ऊपर हम लोग आज के आज डाटा ऐड ऑन करेंगे। पहले ये पॉइंट को कवर अप कर लें कि जो आपका सैंपल रजिस्ट्रेशन सिस्टम यानी कि एसआरएस है वो रिपोर्ट करते हैं 2018 के अंदर और शो करते हैं कि sex ratio at the birth is in India, sex ratio at birth in India को दर्शा रहे हैं, डिक्लाइन कर गया मार्जिनली फ्रॉम 906 इन 2011 से 899 इन द 2018। डिप चला गया है सेक्स रेशियो। क्लियर है? किसने दिखाया? सैंपल रजिस्ट्रेशन सिस्टम ने। क्लियर है स्टूडेंट्स? कोई डाउट तो नहीं है? अब आप लोग बस मेरे साथ बने रहें। यहाँ पे हम लोग एक चीज को कवर अप करते हैं, सैंपल रजिस्ट्रेशन सिस्टम क्या चीज रहती है, तो नोट डाउन कीजिएगा स्टूडेंट्स।
What do you mean by sample registration system? क्या है कि it is the largest demographic sample survey, सबसे बड़ा है ये इन द कंट्री। यहाँ पे एक बेसिक डेफिनेशन दी गई है स्टूडेंट सैंपल रजिस्ट्रेशन सिस्टम के लिए कि एक लार्जेस्ट डेमोग्राफिक सैंपल सर्वे है भारत के लिए, that among the other indicators provide direct estimate estimations of fertility and the sex ratio. Clear है? और अगर इसी के लिए एक और पॉइंट को ऐड किया जाए, क्या लिखा गया? Brought by the office of, अरे ये चीज Prelims पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट रहेगी कि कौन से ऑफिस ने इसको शुरू किया। Just a second, registrar general office के द्वारा इसको शुरू किया गया। किसको? एस आर एस यानी कि सैंपल रजिस्ट्रेशन सिस्टम को। क्लियर है स्टूडेंट्स यहां तक? चलें आगे। ओके, अब आगे देखिए यहाँ पे क्या है कि contrary to the popular perceptions India sex ratio birth के टाइम पे डिक्लाइन कर चुकी है। याद रखें डिक्लाइन कर चुका है भारत का sex ratio during the time of the birth, even as per capita income increased nearly 10 times over the last 65 years. हालांकि पर कैपिटा इनकम भी लास्ट 65 इयर्स से 10 गुनी बढ़ चुके, फिर भी sex ratio at the time of birth decline कर गया। ये बहुत बड़ा कॉज है, ये बहुत बड़ा एक हर्डल है भारत के लिए और भारत को इसको ओवरकम भी करना है। क्या लिखा कि according to the India spend analysis of the government data. Clear? अब आगे आया जेंडर इम्बैलेंस को लेकर, तो क्या लिखा कि प्रोफेसर Amartya Kumar Sen in his world famous article Missing Women has statistically provide, uh, sorry, proved, statistically proved that during the last century 100 million women have been missing in the South Asia. Correct है? अब क्या लिखा कि this is due to the, अब ये ऐसा क्यों हुआ, एक discrimination leading to the death experience by them from womb to the tomb in their life cycle. यानी कि क्या है, वॉर्म से टॉम तक का जो लाइफ साइकिल है उसी के आधार पे डिस्क्रिमिनेशन होते हैं और क्या होता है, leading to the ultimately death होता है। और प्रोफेसर अमृता कुमार सेन जी ने क्या बोला कि 100 मिलियन वुमेन मिसिंग हो चुके हैं in the South Asia. Clear? कोई डाउट तो नहीं है स्टूडेंट्स? अगर डाउट है तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। आगे बढ़े, <clears throat> नेक्स्ट देखिए, अब हमारे पास एक कटिंग मैंने यूज की है आप लोगों के लिए। Sex ratio fell means 11.7 million girls have gone missing. और कहाँ कहाँ पे आप खुद देख पा रहे हैं, यहाँ पे देखिए हरियाणा में 833, यूपी में कितना 850, देन आफ्टर हिमाचल प्रदेश में 841, यानी कि India sex ratio fell from 909 in the 11 to 13 से 896 इन द 2015 से 17 के बीच में। करेक्ट है स्टूडेंट्स, यहाँ तक कोई डाउट तो नहीं है आप लोगों को? चलें आगे फर्दर देखते हैं। अब देखिए distortions in the marriage system काफी बड़ा रोल प्ले किया जाता है in the sex ratio and India के न्यूज के लिए। तो क्या है लिखा कि adverse ratio results in a gross imbalance in the number of men and the women and its inevitable impact on the marriage, marriage system. तो इसका इम्पैक्ट किसके पड़ रहा है, किसके ऊपर पड़ रहा है? मैरिज सिस्टम के ऊपर पड़ रहा है ना, as well as other harms to the women, correct. Then after Bharat के अंदर in India some villages in Haryana and Punjab, यानी कि कई विलेजेस हरियाणा और पंजाब के अंतर्गत have such poor sex ratio, इतनी ज़्यादा कम सेक्स रेशो है that men import bribes from other states. यानी कि जो पंजाब और हरियाणा के अंदर एक ये डाटा के आधार पर लिखा गया, पंजाब और हरियाणा के स्टेट्स के अंदर कुछ ऐसे विलेजेस हैं कि वो लोग जब मैरिज करते हैं अदर स्टेट्स के ब्राइब्स के साथ मैरिज करते हैं। क्यों? क्योंकि सेक्स रेशो बहुत कम है यहाँ पे, क्लियर है ना। और this is often accompanied by the exploitation of the these brides, clear.
Then after there are the concern that skewed sex ratio lead to the more violence against both men and the women as well as the human trafficking. Clear है? Then देखिए अब इंपॉर्टेंट डाटा अब शुरू होता है कि ऐसे क्या स्टेप्स उठाए गए या उठाए जाएं कि भारत के अंदर जो sex ratio at the birth है वो बहुत बढ़िया बन जाए, ताकि जो जेंडर गैप है वो कम हो जाए, ताकि जो भारत अब प्रॉब्लम को फेस कर रहा है due to the sex ratio वो खत्म हो जाए। सॉरी, तो देखिए <clears throat> कहते increased female education and the economic prosperity help to improve the ratio. बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा Mains पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हमें क्वेश्चन आता है वुमेन एम्पावरमेंट को लेकर भी। लिखा in this pursuit the government, अरे इसी के आधार पे तो भारत सरकार ने लॉन्च किया था Beti Bachao Beti Padhao campaign has achieved remarkable success in bringing behavioural change in the society. ये चीज बोली गई है और ये कदम उठाए गए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा by starting the Beti Bachao and the Beti Padhao campaign. Clear है? I hope यहाँ पे आपको कोई डाउट नहीं होगा स्टूडेंट्स। आगे बढ़ते हैं, क्या लिखा कि there is an urgent need, तो एकदम से इमरजेंसी बेसिस पे अर्जेंट नीड आ चुकी है to reach young people for the reproductive health, education and the services as well as to the cultivate gender equity norms. Again most important point है। I hope आपको यहाँ पे कोई डाउट नहीं होगा। क्लियर? चलें आगे, अब देखते हैं। अब इसी न्यूज के आधार पे रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया का क्या है कहना। देखिए लिखा गया कि रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया कब फाउंड किया? 1961 में by the government of India. जी बिल्कुल। और कौन सा मंत्रालय है? Under the ministry of home affairs, correct. Then after it arranges, यहां पे क्या अरेंजेस की बात की गई है? कंडक्ट करवाना है, एनालिसिस करवाने हैं the results of the demographic survey of India including census of India. तो सेंसस ऑफ इंडिया भी इन्हीं के आधार पे किया जाता है, इन्हीं के द्वारा किया जाता है, बिल्कुल है। And the linguistic survey of India, अरे लिंग्विस्टिक मतलब भाषा के आधार पे जो सर्वे किए जाते हैं भारत के अंदर। क्लियर? Then क्या बोला कि the position of registrar is usually held by a civil servant holding the rank of the joint secretary. Clear है? यहां पे पोजीशन को भी बता दिया गया और उसका बैकग्राउंड भी बता दिया गया। Then सिविल रजिस्ट्रेशन सिस्टम क्या चीज है जिसको आप लोग बोलते हो सीआरएस। शुरू करें तो क्या है देखिएगा, कि civil registration system in India is the unified process of continuous, permanent, compulsory and universal recording of the vital events, जिसमें बर्थ है, डेथ है, स्टिल बर्थ्स हैं एंड कैरेक्टरिस्टिक्स देयरऑफ और the data generated through a complete and up to data. ये क्या रखेगा आपका CRS is essential for the socio economic planning. Civil registration system is also important, is also essential. किसके लिए? अरे सोशल इकोनॉमिक प्लानिंग्स के लिए ना, कोई डाउट तो नहीं है यहाँ पे। चलें आगे, shall we move further students? Okay, आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब देखिए नेक्स्ट न्यूज हमारी रहती है एपेक वर्चुअल मीट के ऊपर, और ये आपका इंपॉर्टेंट रहेगा for the GS paper 2। Clear है? शुरू करें। अब देखिए ध्यान से, यहाँ पे ना हम लोग थोड़ा सा डाटा ज्यादा ऐड ऑन करेंगे क्योंकि कुछ इंपॉर्टेंट ज्यादा रहता है। तो शुरू करता हूं। क्या लिखा, एक वर्चुअल मीटिंग होती है 21 मेंबर्स के बीच में, किसके? एशिया पैसिफिक इकोनॉमिक कॉर्पोरेशंस के बीच में, जिसको आप लोग एपेक बोलते हो। फर्म वॉज हेल्ड, करेक्ट है। अब क्या लिखा, अब ये जो मीटिंग है स्टूडेंट्स एपेक होस्ट किया गया बाय द मलेशिया, बिल्कुल है। Then New Zealand will also host next year APEC meeting virtually due to the pandemic. अरे इंपॉर्टेंट रहेगा ये चीज, इंपॉर्टेंट है क्योंकि ना इसने एक तो प्रेजेंट बता दिया और आने वाला फ्यूचर भी बता दिया कि अभी रिसेंटली जो एपेक की मीटिंग हुई है वो होस्ट किया गया मलेशिया के द्वारा, और अगले साल New Zealand will also hold host, host sorry host next year APEC meeting virtually. क्यों? पेंडेमिक के कारण? जी बिल्कुल, कोई डाउट तो नहीं है यहाँ पे। चलें स्टूडेंट्स फर्दर, देखिए ध्यान से। देन आफ्टर क्या लिखा, with growth in the Asia Pacific region. अरे अगर ग्रोथ होती है एशिया पैसिफिक रीजन के अंदर, expected to be decline by the 2.7%, इस बार 2.7% का गिरावट देखने को मिला एशिया पैसिफिक रीजन्स के अंदर। क्लियर है ना? फ्रॉम 3.6% ग्रोथ इन द 2019। हालांकि पिछले साल 2019 में 3.6% का हमें ग्रोथ देखने को मिल गया था, करेक्ट है। Then APEC's focus was on accelerating economic recovery and developing an affordable vaccine. ये अफोर्डेबल वैक्सीन्स को लेकर भी मीटिंग के अंदर बात की गई थी। क्लियर? अब फोकस एरियाज कौन-कौन से हैं इस मीटिंग के दौरान?
एक तो trade and the investment, digital economy, technology, structural reforms, economic and the technical cooperations and thematic and the institutional matters के लिए। बिल्कुल। देन क्या लिखा कि APEC leaders adopted the Putrajaya vision 2040। तो एपेक लीडर्स ने एक विजन को एडॉप्ट किया, that is the Putrajaya vision 2040 के लिए, a new 20 year growth vision to replace the Bogor goals named after the Indonesian town where the leaders agreed in the 1994. Correct है? To free and the open trade and the investment. तो अब एक नया विजन अडॉप्ट किया गया बाय द एपेक मेंबर्स। उन्होंने पहले किसको अडॉप्ट किया था? बोगोर्स गोल को, इंडोनेशिया के टाउन के आधार पे 1994 पे। क्लियर है ना? अब देखिए क्या लिखा कि recognise the importance of free, open, fair and non-discriminatory, transparent and the predictable trade. Investment environment भी यहाँ पे इंक्लूड कर लिया गया to drive economic recovery at such a challenging time, यानी कि कोविड नाइनटीन के टाइम पे ये चीज इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ये पॉइंट इंपॉर्टेंट रहेंगे प्रीलिम पर्सपेक्टिव से, याद रखिएगा। क्लियर है स्टूडेंट्स? कोई डाउट तो नहीं है यहाँ पे? शैल वी मूव फर्दर? आगे बढ़ सकता हूं क्या मैं? अब इसी की न्यूज के आधार पे देखिए क्या लिखा आपके लिए। यहां पे लिखा गया कि China has became the main driving force. अब चाइना बहुत बड़ा मेन ड्राइविंग फोर्स का रोल प्ले कर रहा है बिहाइंड द ग्रुप्स। किस after the United States began withdrawing from the multilateral bodies during the Trump presidency, ठीक है। Then but Trump made surprise decisions to take part in this year's event after not participating at the APEC since 2017. हालांकि ट्रंप ने बोल दिया कि वो इस साल हिस्सा लेंगे और पार्टिसिपेशन यूएसए की तरफ से कब से था? सिंस 2017 तक नहीं किया गया था, याद रखिएगा। अब ये मीटिंग को लेकर चाइना का क्या स्टैंड है, देखिए क्या लिखा गया कि it vowed to keep its super size economy open for the business and the warn against the protectionism as the world battle the COVID-19 pandemic. Clear है स्टूडेंट्स यहाँ पे? देन आफ्टर क्या बोला गया देखिए कि it needs to noted that Trump America's first policy has alienated trading partners. ये दावा किया गया, ये बोला गया, ये व्यूज है, ये थॉट्स हैं चाइना के। और क्या लिखा कि after signing of the world's largest trade pact, कौन सा? अरे रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप, यानी कि पूरे दुनिया में सबसे बड़ा ट्रेड पैक्ट है कौन सा? RCEP, that is your regional comprehensive economic partnership. Clear है? क्या बोला गया कि China is trying to set the agenda for the global commerce, although China is promoting openness in the trade, its own actions go against it. तो इसी के खुद के एक्शंस इसी के लिए अगेंस्ट बन गए, ठीक है ना। चलें आगे। अब देखिए यहाँ पे, अब यहाँ पे क्या चीज बोली गई है, यहां पे लिखा एपेक के लिए, एशिया पैसिफिक इकोनॉमिक कॉर्पोरेशंस के लिए स्टूडेंट्स फोकस कीजिएगा। एक तो इसका स्टैब्लिशमेंट यानी कि गठित कब किया गया, 1989 में। मेंबर्स कितने हैं, 21, और भारत इसका मेंबर नहीं है जी बिल्कुल। अब दूसरे मेंबर्स कौन कौन से हैं, एक तो Australia, Brunei, Canada, Chile, China, Hong Kong, Indonesia आ गया, जापान आ चुका है, साउथ कोरिया आ चुका है, Malaysia, Mexico, New Zealand, Papua New Guinea, Peru है, फिलीपाइंस है, रशिया है, सिंगापुर, चाइनीज ताइपे है, Thailand, Vietnam and the USA. Clear है? यूनाइटेड स्टेट्स भी इसी, इसी का पार्ट बन चुका है, मेंबर बन चुका है। अब क्या लिखा, इट्स 21 मेंबर इकोनॉमी। अब ये 21 मेंबर्स की जो इकोनॉमी है वो कितना है, are home to around 2.8 billion peoples and represented approximately 59% of the world GDP. यानी कि ये 21 मेंबर्स की जितनी भी जीडीपी है वो पूरे ग्लोब के अंदर 59% का रोल प्ले कर रही है इन द वर्ल्ड जीडीपी। बिल्कुल कोई डाउट तो नहीं है। आफ्टर 49% ऑफ द क्या रहेगा आपका, of the world trade. Correct है स्टूडेंट्स यहाँ पे इन 2015, करेक्ट। आगे बढ़ते हैं। अब यहां पे क्या चीज लिखी गई, देखिए क्या बोला गया कि जो भारत का स्टैंड रहेगा इंडिया एंड एपेक के लिए, तो देखिए यहां पे जस्ट अ सेकेंड, कि India had requested membership in the APEC. Bharat ने भी रिक्वेस्ट किया किसके अंदर, एपेक के अंदर ज्वाइनिंग के लिए, and receive initial support from the United States, Japan, Australia and the Papua New Guinea. Clear है? कोई डाउट तो नहीं है? क्या चीज है? कहते officials have decided not to allow India to join as India. Official ने डिसाइड कर लिया not to allow India to join as India does not border the Pacific Ocean while all current members do. यानी कि जो हमारे पास करंटली मेंबर्स है वो पैसिफिक ओशन को टच करते, भारत नहीं कर पाता। क्लियर है? इंडिया वाज इनवाइटेड, अब भारत को इनवाइट किया गया था as an observer for the first time in the November 2011। Correct है? चलें आगे, देखिए ध्यान से क्या लिखा कि reasons for the India to join the APEC, यानी कि भारत का रीजन क्या है ज्वाइन करने का, कि India will be more integrated with the global economy since APEC economies constitute an important trading bloc in the world. Clear है? कोई डाउट तो नहीं है स्टूडेंट्स आपको यहाँ पे? चलते हैं आगे। क्या लिखा कि इट विल हेल्प. अब ये हेल्प किस चीज को करेगा? हेल्प करेंगे India bargains and negotiate a better deal with the countries of the Asia Pacific region. Correct है? आई होप आपको यहाँ पे कोई डाउट नहीं होगा स्टूडेंट्स। चलें आगे, नेक्स्ट देखते हैं। तो स्टूडेंट्स आज की हमारी नेक्स्ट न्यूज किसके ऊपर रहेगी? ये आपका रहेगा जी ट्वेंटी के समिट पे। अपने आप में बहुत बड़ा रोल प्ले करती है ये न्यूज। आप लोग जैसा देख पा रहे हैं जी सेवन, फिर रशिया आ गया, जी एट बन गया, अदर मेंबर्स आ गए तो जी ट्वेंटी। ये बहुत इंपॉर्टेंट रहता है आपके लिए फिगर। क्लियर है? Shall we start? Okay, अब क्या है लिखा गया एट जी ट्वेंटी, यानी कि ग्रुप ऑफ ट्वेंटी मेंबर्स का समिट हुआ वर्चुअली, समिट हेल्ड होता है virtually, called for a new global index for the post corona world. Clear है? ये एक बोला गया था, एक बेस था, एक आधार था इस बार की वर्चुअल मीटिंग का। क्लियर? अब क्या लिखा, कहते नए ग्लोबल इंडेक्सेस हैं, कौन कौन से? एक तो टैलेंट आएगा, टेक्नोलॉजी को इंक्लूड किया गया, ट्रांसपेरेंसी को इंक्लूड किया गया and trusteeship towards the planet. Clear? और इस साल का समिट होस्ट किया गया है सऊदी अरेबिया के द्वारा। इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे, अब देखें <clears throat> क्या चीज यहां पे स्टूडेंट्स फोकस किया गया, ध्यान से देखिएगा। यहां पे लिखा the focus must shift to multi skilling. एक तो फोकस को शिफ्ट किया गया मल्टी स्किलिंग्स के ऊपर, रीस्किलिंग्स के ऊपर, from the capital and the finance to create a vast human talent pool. Correct है। अब अगर मैं आगे की बात करूं कि भारत इंडियन इनिशिएटिव, भारत का इनिशिएटिव यानी कि national skill development mission NSDM क्या चीज है, इसके ऊपर फिर से आज डाटा एड ऑन करेंगे। Just give me a seconds so that हम लोग ये सेकंड पैरा को कंप्लीट कर लें कि नेशनल स्किल डेवलपमेंट मिशन क्या चीज है भारत का, which aim to create coverage across sectors and the states in terms of the skill training activities. Clear है? Is already in directions of creating a vast human talent pool. Correct है? Even अगर हम लोग अभी और बात करें, एक तो आपने यहाँ पे NSDM को देख लिया ना, तो स्टूडेंट्स इवन NSDM के लिए यानी कि नेशनल स्किल डेवलपमेंट मिशंस के लिए भारत में आप लोग ये भी लिख सकते हो ना कि इट ऑल्सो एम, यानी कि आप लोग ऐसा भी बोल सकते हो ना कि इसका एक और एम ऑब्जेक्टिव है to expedite decision makings across the sectors, ताकि हम लोग अचीव कर सके स्किल्स को at the scales with the speed and the standards. ठीक है, कोई डाउट तो नहीं है, चलें आगे। अब देखिए क्या लिखा गया कि भारत का न्यू एजुकेशन पॉलिसी जो आया and programs such as the Pradhan Mantri Innovative Learning Program Dhruv are well aligned with this elements. अरे ये ध्रुव क्या चीज है, पहले इसको कवर अप कर लेते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट रहता है, फिर मैं ध्रुव के बारे में आपको डाटा ऐड ऑन करवाऊंगा आज स्टूडेंट्स। क्या लिखा कि इंडिया ने सजेस्ट किया that, uh, sorry, that as follow up actions and creations of G20 virtual secretariat as a repository of the documentations.
क्लियर है? देन आफ्टर क्या लिखा कि भारत के लिए जो डिजिटल इंडिया है, ई गवर्नेंस है, campaigns of India have increase, अरे ये इंक्रीज कर चुका कि people to access to technology and other government services, correct है। अब स्टूडेंट्स आप लोग यहाँ पे ध्रुव को नोट डाउन कीजिएगा, Prelims पर्सपेक्टिव से ना काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। ध्रुव क्या चीज है, आप लोग इसके बारे में क्या जानते हैं, देखिए नोट डाउन कीजिएगा। एक तो याद रखें सबसे पहला पॉइंट कि वाज लॉन्च्ड बाय, अरे किसके द्वारा लॉन्चिंग किया गया है स्टूडेंट्स इसको देखिए ध्यान से, union human resource development ministry, यानी कि एचआरडी के द्वारा, बिल्कुल है ना। देन आफ्टर अरे इसको गठित करने का ऑब्जेक्टिव क्या था, लिखा गया कि इसका ऑब्जेक्टिव ऑफ द किसका, प्रधान मंत्री innovative learning programme is to encourage talented, अरे ये एनकरेज कर रहा है किसको, टैलेंटेड स्टूडेंट्स को, क्लियर है, to realise their full potential, ताकि वो अपने फुल पोटेंशियल को देख सकें, क्लियर है, and henceforth contribute to society. Students याद रखें हम किसके बारे में डिस्कस कर रहे हैं, ध्रुव के बारे में। अरे ये ध्रुव क्या है, कहां पे नाम रखा गया, क्या लिखा गया, it is named after Pole star, that is Dhruv Tara. यानी कि जो पोल स्टार होता है ना, जो नॉर्थ डायरेक्शन को रिप्रेजेंट करता है, किसके अंदर? अरे जो हम लोग कॉन्स्टलेशन डायग्राम्स के अंदर देखते थे ज्योग्राफी में, तो वहां पे जो पोल स्टार है जिसको हम लोग ध्रुव तारा बोलते हैं, तो उसी के आधार पे तो नाम रखा गया ध्रुव। और क्या है ये? प्रधानमंत्री इनोवेटिव लर्निंग प्रोग्राम स्टूडेंट्स के लिए, ताकि वो अपना पोटेंशियल 100% देख सकें। क्लियर है? चलें आगे, कोई डाउट तो नहीं है स्टूडेंट्स? अगर फिर भी कोई डाउट है ना तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा आप लोग। ओके, आगे बढ़ते हैं। देन आफ्टर देखिएगा लिखा कि the world should deal with the environment, पूरा दुनिया डील कर रहा है एनवायरनमेंट के साथ, and nature as a trustees rather than the owners, which would inspire us toward a holistic and the healthy lifestyle के लिए। कोई डाउट तो नहीं है यहाँ पे? चलें आगे। क्या लिखा कि जो क्लाइमेट चेंज है must be fought not in the silos but in an integrated comprehensive and the holistic way. यानी कि हमें जो क्लाइमेट एक्शन है, जो क्लाइमेट चेंज है, उसके लिए लड़ना है इंटीग्रेटेडली, कॉम्प्रिहेंसिव टेक्निक यूज करना है and the holistic way approach use करना है हमें। किसके लिए? अरे क्लाइमेट चेंज के लिए, बिल्कुल। देन आफ्टर क्या बोला? A principle whose benchmark could be a per capita carbon footprints, यानी कि a carbon footprints is the amount of the greenhouse gases. अरे कार्बन डाइऑक्साइड की डायरेक्टली बात कर ली है ना, मीथेन की कर ली, sorry prime sorry primarily carbon dioxide released into the atmosphere by a particular human activity. Human activity के कारण ही तो मैक्सिमम कार्बन डाइऑक्साइड अब हमारे एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट है। अब क्या लिखा कि फ्यूचर मीटिंग्स कहाँ कहाँ पे रहती हैं, ये आपका मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। ये चीजें याद रखें स्टूडेंट्स। इसी तरीके का क्वेश्चन हम लोग अगर वहां पे आंसर लिखते हैं तो बहुत ज्यादा अच्छा इंपैक्ट पड़ेगा स्टूडेंट्स के लिए, तो बहुत बेनिफिट रहेगा यहाँ पे। क्लियर है? चलें आगे। आगे क्या लिखा फ्यूचर मीटिंग्स को लेकर कि इटली में हो जाएगी एक तो 2021 की, देन आफ्टर इंडोनेशिया के अंदर 2022 की, देन इंडिया के अंदर होगी 2023 में। इंडिया होस्ट कर रहा है जी ट्वेंटी समिट को इन द 2023, और ब्राजील के अंदर 2024 में। अगेन इंपॉर्टेंट है, क्रोनोलॉजी बता दी गई आपकी। सऊदी अरेबिया आ गया 2020, इटली आ गया 2021, इंडोनेशिया आ गया 2022, भारत आ गया 2023, ब्राजील आ गया 2024 में। कोई डाउट नहीं है, क्लियर है? यानी कि आप ऐसा बोल सकते हो कि 2022, 2023 में एशिया कंडक्ट कर रहा है जी ट्वेंटी समिट्स को। जी बिल्कुल क्लियर है ना। चलते हैं आगे। अब देखिए इंडिया इनिशिएटिव, अरे यहां पे बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। अब भारत का क्या इनिशिएटिव है फॉर द लर्निंग इमिशंस के लिए, इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। मैं बार बार बोल रहा हूं आप लोगों को। शुरू करता हूं, देखिएगा लिखा इंफ्रास्ट्रक्चर पुश के आधार पे देखिए कि India's next generation infrastructure push will not only be convenient and efficient, हालांकि ऐसा नहीं बोल सकते कि वो सिर्फ कन्वीनियंट है, वो एफिशिएंट भी है, but will also contribute to a clean environment. ये नेक्स्ट जनरेशन इंफ्रास्ट्रक्चर भारत का एनवायरनमेंट क्लीन करने में भी कंट्रीब्यूट कर रहा है। क्लियर है ना। जैसा कि examples coalitions for the disasters resilient infrastructure announce किया गया है प्रधानमंत्री के द्वारा, कहां पे? At the Hamburg G twenty meet in the 2017। Important रहेगा ये चीज, इंपॉर्टेंट रहती है प्रीलिम पॉइंट ऑफ व्यू से कि जो coalition for the disasters resilient infrastructure है वो अनाउंस किया गया by the prime minister at the Hamburg G twenty meet in the 2017। Clear है? देन क्या बोला गया, देखिए यहां पे कि this will act as a conveying body that will pool best practices and the resources from around the world for the reshaping. अरे रीशेप करना है किसको? एक तो कंस्ट्रक्शन को, ट्रांसपोर्टेशंस को, एनर्जी को, टेलीकम्युनिकेशंस को एंड द वाटर को, ताकि so that building in these core infrastructure sectors, ये हमारे कोर इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर्स हैं, sector factor in the natural catastrophes. Clear? अगर बात की जाए प्रोड्यूसिंग क्लीन एनर्जी के लिए तो इंडिया फ्रांस जॉइंटली बना रहे हैं इंटरनेशनल सोलर अलायंस आईएसए, जिसके अंतर्गत India will meet its goal of 175 gigawatts of renewable energy as a part of climate commitments made under the Paris Climate Deal well before the target 2022. Again बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा civil services examination point of view से, याद रखें भारत फ्रांस के साथ मिलकर। अब क्या लिखा कि Unnat Jyoti by the affordable LEDs for all, जिसमें उजाला स्कीम हमने देख ली थी, and the LED street light national programme यानी कि एसएलएनपी स्कीम जो लॉन्च किया गया भारत के अंदर, has made LED light popular, saving around 38 million tons of carbon dioxide emission per year. Again, prelim point से इंपॉर्टेंट है। चलें आगे।
इवन उज, उज्ज्वला स्कीम के तहत स्मोक फ्री किचन यूज किए जा रहे हैं, have been provided to over 80 million households में, जहां पे लिखा गया कि लार्जेस्ट क्लीन एनर्जी ड्राइव है पूरे ग्लोब में, वर्ल्ड की बात कर ली, कंपैरिजन कर लिया। अब कम्बेट डेजर्टिफिकेशंस में कि the United Nations Convention to combat desertifications links development and the environment to sustainable land management and aim to combat desertifications and ill effects of drought. Clear? Then clean air and the water के लिए the National Clean Air Program launch किया गया, जिसका एम था, ऑब्जेक्टिव था कम करना है एयर पॉल्यूशन को। एंड नामामी गंगा प्रोग्राम, अरे ये सारे आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे। सीक कर रहा है, किस चीज को देख रहा है? Regenerate river Ganga and show the spirit of the trusteeship and the governance. Clear है? कोई डाउट तो नहीं है? आगे देखते हैं। अब जी ट्वेंटी क्या है? यहां पे लिखा कि एक इनफॉर्मल ग्रुप है 19 कंट्रीज का, यूरोपियन यूनियन का भी रिप्रेजेंटेटिव है International Monetary Funds and the World Bank. और क्या लिखा कि जो जी ट्वेंटी मेंबरशिप है ना, दुनिया में लार्जेस्ट एडवांस इमर्जिंग इकोनॉमी है, यानी कि two third of the world population G twenty के मेंबर है, 85% of the global gross domestic product इसके हैं, 80% of the global investment G twenty का, 75% ऑफ द ग्लोबल ट्रेड किसका? जी ट्वेंटी का। मेंबर्स कौन कौन से students? Argentina, Australia, Brazil, Canada, China, France, India, ये आपके सामने सारे मेंबर्स प्रेजेंट हैं जी ट्वेंटी के। क्लियर? कोई डाउट तो नहीं है? अब स्टूडेंट जैसा कि आप देख पा रहे हैं हमारे पास न्यूज इससे भी आगे है, but due to the time मैं आज का सेशन यहीं तक रोकता हूं। और अगर कोई डाउट रहता है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखकर बताइएगा, क्योंकि मैं डेली बेसिस पे आपके डाउट्स को देख रहा हूं और कोई डाउट रहेगा तो नेक्स्ट सेशन में आपके डाउट की सॉल्व करने की पूरी कोशिश करूंगा। और आशा करूंगा कि आपको ये वाला सेशन भी काफ़ी अच्छा लगा होगा। सो प्लीज़ इसको मैक्सिमम व्यू कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you students.